हेलो फ्रेंज अब हम एक और इंटर्वी कुछन यहां पर डिसकस करेंगे यहां पर देखिए एक एरे डुपलिकेट दिया है मतलब जिसमें वैल्यू कुछ डुपलिकेट है तो हमें डुपलिकेट वैल्यू यहां से रिमूग करनी है तो मैंने इन बिल्ड फंक्शन का का वीडियो बनाते रखा है कि इन बिल्ड फंक्शन का यूज करके कैसे हम डुपलिकेट रिमूग कर सकते हैं ठीक है और विदाउट यूजिंग लूप वो था विदाउट यूजिंग लूप का हमें यूज नहीं करना था इन बिल्ड फंक्शन का यूज करना था यहां प यहां पर देखे एक लेट यूनीक यूनीक एरे यू आना चाहिए है यूनीक ओके यूनीक एरे एक मैंने यूनीक एरे ले लिया और यहां पर देखे फोरूप लगा दूँगा मैं आई ओफ डूपलिकेट वैल्यू ले देता हूं इसको आई को वैल्यू ठीक है तो यहां पर वन बाई बन मुझे वैल्यू मिलेगी ठीक अब मैं यहां पर कंडिशन लगाऊंगा कि यह जो वैल्यू है मैं चेक करूँगा क्या इसमें एक्जिस कर रही है जैसे इंडेक्स यह ठीक है माइनस वन मतलब माइनस वन है तो वह वैल्यू इसमें एक्जिस नहीं कर रही है अगर जीरो है वन टू है तो उसको इंडेक्स रिटन करता है इंडेक्स अगर एक्जिस कर रही है तो यहां पर मैं इसमें वैल्यू पूश कर दूंगा अगर इसमें एक्जिस नहीं क कर रही है कि इस तरह से और इसको मैं कंसोल गारा लेता हूं कंसोल डॉट लोग कि यह देखिए यह कितना इजी प्रोग्राम था यहां पर देखे मैं डुप्लिकेट रिमूग कर दिया अब इसकी जगह हम यह कि इंडेक्स ओफ नहीं आपको पता है तो यह भी लगा सकते हैं इंक्लूड्स और यहां पर हम वैल्यू को पुट कर दें इंक्लूड्स मतलए इसमें यह वैल्यू है है तो टू देगा वन रिट फॉल्स के लिए यह निगेशन मैंने यहां पर लगा दिया है आप देखिए यह देखे तो लूप की हेल्प से विदावट यूजिंग इन बिल्ड फंक्शनल्टी जैसे सैट का हमने यूज किया था डुब्लिकेट रिमोग परने के लिए तो यहां पर लूप लूप का यूज करके हम डुब्लिकेट इस तरह से रिमोग कर सकते हैं किसी बहुत ही आस प्रतों के साथ भी इसको जरूर जरूर सेर करें थैंक यूज वर वाजिंग प्लिस कनेक्ट विद मी फो